Hello students, welcome to Commerce Simplified. ये हमारा थर्ड वीडियो है जिसके अंदर हम लोग TYBCom semester five Commerce five मतलब Marketing सब्जेक्ट का Module-III introduction to Marketing के बारे में पढ़ने वाले हैं, जहाँ पे हम लोग एमसीक्यूज के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, बट हमको पहले कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, ये मैंने आप लोगों को बताया था। तो हम लोग कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कोई भी अगर एमसीक्यू हम लोग को आएगा तो हम लोग उसको आंसर कर पाएंगे। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आपको अगर पता, मेरा वीडियो, सेकंड वीडियो देखा है आपने, तो उसके अंदर मैंने बताया था कि हम लोग को सेकंड मॉड्यूल में और थर्ड मॉड्यूल में फोर पीस के बारे में पढ़ना है, जहाँ पे सेकंड मॉड्यूल के अंदर हमको प्रोडक्ट और प्राइस के बारे में पढ़ना है, और ये जो थर्ड मॉड्यूल है इसके अंदर हम लोग प्रमोशन और डिस्ट्रीब्यूशन या प्लेस के बारे में पढ़ने वाले हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पे अभी स्टार्ट करते हैं प्रमोशन के बारे में। प्रमोशन क्या होता है? अगेन जैसे मैंने फर्स्ट मॉड्यूल के अंदर आप लोगों को जब फंक्शंस ऑफ Marketing किया था उसके अंदर ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने समझाए, बट यहाँ पे अभी हम लोग डिटेल में उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। प्रमोशन मतलब हमेशा याद रखना कम्युनिकेशन। आप लोग लोगों को क्या कर रहे हो, टारगेट मार्केट को आपके प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो, that is called as promotion. जब तक आप प्रमोशन नहीं करोगे people will not come to know about your product. तो अगर आप चाहते हो कि लोगों को आपके प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन मिले, लोग आपका प्रोडक्ट परचेस करने के लिए परसुएड हो, कन्विंस हो, और लोगों को आप जानकारी देना चाहते हो, रिमाइंडर देना चाहते हो आपके प्रोडक्ट के बारे में, तो प्रमोशन करना जरूरी है। So promotion is nothing but the communication about the details of the product to the target customer. ना प्रोडक्ट, अ, प्रमोशन क्यों करते हैं, तो उसके यहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंस बताया है और मैंने आप लोगों को अभी थोड़ा शॉर्ट में भी बताया कि इन सब चीजों के लिए प्रमोशन करना पड़ता है। तो इसके ऊपर शायद अगर क्वेश्चन आया तो आया, ओके। इसके ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है what are the elements of promotion mix, मतलब प्रमोशन मिक्स में क्या-क्या होता है, कैसे कैसे आप लोग लोगों के साथ कम्युनिकेशन करके आपके प्रोडक्ट के बारे में बता सकते हो। तो पहला है एडवर्टाइजिंग। ओके, now advertising क्या होता है कि जहां पे आप पैसा पे करते हो, you are paying money for the promotion purpose. Okay, जैसे आप टीवी में ऐड करना है तो आपको पैसा पे करना पड़ेगा, होर्डिंग लगाना है, पोस्टर लगाना है, अ, बैनर्स वगैरह आपको लगाने हैं, बस के ऊपर एडवर्टीजमेंट करना है, तो कहीं पे भी आपको एडवर्टीजमेंट करने के लिए करना होगा तो you will have to pay money. तो जो पेड प्रमोशन होता है that is called as advertising. Okay, अ, अभी एडवर्टाइजिंग वगैरह जो होता है वो कौन से मीडिया में करना है, अलग-अलग मीडिया होते हैं, टीवी, रेडियो, तो वो उसके ऊपर बहुत सारे फैक्टर्स डिपेंड होते हैं, उसके हिसाब से आप वो सिलेक्ट करते हो। फिर आता है पब्लिसिटी। ना पब्लिसिटी का मतलब क्या होता है, जहां पे आपको शायद तक पैसे पे नहीं करने पड़ते हो, बट फिर भी आपके बारे में न्यूज़पेपर में या न्यूज में वगैरह बोला जाता है या कॉलम्स वगैरह लिखे जाते हैं। ओके, that is publicity. तो एक बेसिक चीज आप याद रखना कि एडवर्टाइजिंग जो होता है वो क्या होता है, पेड प्रमोशन होता है, and publicity is non paid. Okay, और दोनों भी क्या है, नॉन पर्सनल आपके प्रमोशन से, नॉन पर्सनल मतलब जहां पे आपको कोई पर्सनल सर्विस नहीं मिल रही है। एडवर्टाइजिंग में आप लोग अपने बारे में पॉजिटिव बोलते हो, पब्लिसिटी में शायद तक आपके बारे में पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ भी बोला जा सकता है। सो पब्लिसिटी पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, एडवर्टाइजिंग के ऊपर आपका थोड़ा कंट्रोल हो सकता है। तो कोई भी अगर क्वेश्चन आएगा इसके बारे में तो आप लोग को लिखने आना चाहिए। Okay, then sales promotion. Now sales promotion का मतलब क्या होता है, जहाँ पे आप लोग क्या करते हो, सेल्स को बढ़ाने के लिए जो स्ट्रेटेजीज यूज करते हो उसको सेल्स प्रमोशन बोला जाता है। अभी सेल्स को बढ़ाने के लिए आप लोग क्या करते हो, आप लोग फ्री डिस्काउंट्स डिस्काउंट्स वगैरह देते हो, फ्री गिफ्ट्स वगैरह देते हो, आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड करते हो, गारंटी वारंटी देते हो, फ्री होम डिलीवरी देते हो, ये सुना एक्सचेंज ऑफर्स होते हैं। जैसे कि एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो संतूर साबुन के साथ आपको एक पेन या फिर एक स्पून फ्री मिल रहा है, that is sales promotion. Yes ना। या सपोज आप मैकडोनल्ड में बर्गर खरीदने के लिए जा रहे हो, उसके ऊपर आपको डिस्काउंट है, ten percent discount, twenty percent discount, तो आपका क्या हो गया, सेल्स प्रमोशन हो गया। प्रेस्टीज का कुकर खरीदते तो वहां पे पुराना कुकर दे दो, नया कुकर ले लो, दैट इज सेल्स प्रमोशन. आपको कोई गिफ्ट दिया जा रहा है साथ में, that is sales promotion. So sales promotion मतलब सेल्स को बढ़ाने की जो टेक्निक्स होते हैं ताकि कस्टमर को हम लोग इन्फ्लुएंस कर जाए और अपना सेल बढ़े, उसको सेल्स प्रमोशन बोलते हैं। देन पर्सनल सेलिंग और सेल्समैनशिप, ये दोनों का मतलब एक ही हो जाता है। थोड़ा सा मेरा नंबरिंग में यहाँ पे रॉन्ग हुआ है। सेल्स प्रमोशन और सॉरी सेल्समैनशिप और पर्सनल सेलिंग, जहां पे क्या होता है, एक सेल्समैन होता है, आइदर वो शॉप में हो सकता है या फिर वो आपके पास आपके घर के वहां पे या जहां पे आप हो वहां पे आ सकता है, तो उसको हम लोग सेल्स सेल्समैनशिप बोलते हैं। जहां पे सेल्समैन आपको सारे प्रोडक्ट की डिटेल देता है, आपको कन्विंस करता है वो प्रोडक्ट परचेज करने के लिए, और आपको जो भी डाउट होगा वो आप लोग उनको पूछ सकते हो। तो आपको अगर पर्सनल सेलिंग बोलेंगे या सेल्समैनशिप बोलेंगे, you have to remember these are the same things. Okay, then sponsorship. Sponsorship का मतलब क्या होता है, जैसे कोई इवेंट्स वगैरह होते हैं, सोशल इवेंट हो सकते हैं, कल्चरल इवेंट्स हो सकते हैं, तो उसको स्पॉन्सरशिप किया जाता है, यू पे मनी, ओके, ताकि वो लोग क्या करे, आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे वहां पे। जैसे केबीसी को कैडबरी प्रमोट स्पॉन्सर करता था, उसके बदले में वो लोग क्या करते थे, उनके एडवर्टीजमेंट्स वगैरह करते थे। ओके, फिर कपिल शर्मा के शो को ओप्पो मोबाइल वगैरह स्पॉन्सर करता था, या आईपीएल को तुम लोग देखते हो कि आ, कोई दूसरे जो वीवो मोबाइल वगैरह प्रमोट करता है, तो ये स्पॉन्सर करता है। सॉरी, स्पॉन्सरशिप मतलब क्या होता है कि आप किस उनके इवेंट के लिए पैसा देते हो और उसके बदले में वो लोग क्या करते हैं, आपको आ, आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं या एडवर्टाइज करते हैं। ओके, आपके प्रोडक्ट के बारे में लोगों को जानकारी देते हैं। फिर बाद में आप लोग देखते हो कि मैराथन्स वगैरह होते हैं एचडीएफसी बैंक के, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के, तो वहां पे आपके वो क्या होते हैं, स्पॉन्सर किए रहते हैं ये सारे बैंकों ने, और उसके बदले में उनके वहां पे डिस्प्लेज वगैरह लगाए जाते हैं ताकि लोगों को दिखेंगे और लोग क्या करेंगे, फिर आपके प्रोडक्ट को डिमांड करेंगे, और कहीं ना कहीं पे आपका क्या हो रहा है, वहां पे प्रमोशन हो रहा है प्रोडक्ट का। सो प्रोडक्ट को हम लोग क्या, यहाँ पे क्या हो रहा है, स्पॉन्सरशिप की जाती है ताकि आपका प्रमोशन किया जाए। देन पैकेजिंग, पैकेजिंग भी प्रमोशन का एक तरीका है कि जितना अच्छा पैकेजिंग होगा उतना ज्यादा लोग क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। पैकेजिंग की वजह से लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है आपके प्रोडक्ट के बारे में, तो वो भी एक प्रमोशन का तरीका है। जैसे कैडबरी है, सो इतना अच्छा अट्रैक्टिव पैकेज आपने देखा होगा, उसका पर्पल कलर का होता है, उसके ऊपर सारे डिटेल वगैरह बहुत अच्छा ग्राफिक वगैरह होता है, सो यू गेट अट्रैक्टेड. फिर बाद में हॉर्लिक्स वगैरह हो गया या फिर केलॉग्स वगैरह हो गया, तो उसके ऊपर कितने अच्छे अच्छे पैकेट्स वगैरह बनाए रहते हैं और कितने अच्छे उसके ऊपर ग्राफिक्स रहते हैं जो हम लोग को अट्रैक्ट करते हैं। सो ये भी एक प्रमोशन का तरीका है। Then public relation, public relation में क्या होता है, you communicate with the public.
थ्रू मीडिया और समथिंग, जहाँ पे आप कंपनी ने क्या आपके क्या क्या अचीव किया है, या आपके कंपनी को कोई अवार्ड मिला है, आपके कंपनी को कोई सर्टिफिकेट मिला है, या आपकी कंपनी कोई प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रही है, ये सारी इंफॉर्मेशन जो होती है वो आप क्या करते हो, लोगों को प्रोवाइड करते हो ताकि आपके कंपनी की इमेज या आपके ब्रांड की इमेज लोगों के माइंड में बने। जैसे सपोज आपके कंपनी को सर्टिफिकेट मिला, ओके, तो आप वो क्या करोगे, आपके एडवर्टीजमेंट वगैरह दिखाओगे, दैट इज पब्लिक रिलेशन। या आप मीडिया में आओगे और मीडिया में आप लोग इंटरव्यूज वगैरह करोगे, वहाँ पे आप बताओगे। Yes, no? So public relation means you are provide, uh, you are trying to maintain the relationship with the public by providing the, uh, information about the achievements of the company and the other things, uh, which can add to the, uh, you know image of the company. ये सब चीजों को आप दिखा के आप आपकी इमेज क्रिएट करना चाहते हो। Direct marketing, direct marketing means what, there is no intermediary, उससे भी आपका प्रमोशन होता है, आपके प्रोडक्ट के बारे में लोगों को पता चलता है, आपके कंपनी के बारे में आप लोगों को पता चलता है। Okay, then trade fair exhibitions, exhibition जहाँ पे, अम, आप लोग आपके प्रोडक्ट को डिस्प्ले करते हो, बायर्स आते हैं वो देखते हैं, तो वो भी आपका प्रमोशन का एक तरीका है कि लोगों को आपके प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल रही है। तो ये सारे आप चीजों एलिमेंट्स को याद रख के जाना। देन एक चीज याद रखना, इंटीग्रेटेड Marketing कम्युनिकेशन को आईएमसी बोला जाता है और कहीं ना कहीं पे ये जो आपके प्रमोशन से मिलता जुलता है, सिर्फ इतना ही है कि इंटीग्रेटेड Marketing कम्युनिकेशन मतलब कि आपको आजकल कैसा है कि एक ही प्रमोशन का मीडिया जो है यूज नहीं करना है। जैसे मैंने सिर्फ एडवर्टाइजिंग किया, ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, एडवर्टाइजिंग के साथ साथ थोड़ा सेल्स प्रमोशन करना है, थोड़ा सा सेल्समैनशिप भी करना है। तो आप दो तीन चीजों को कंबाइन कर रहे हो प्रमोशन की, कम्युनिकेशन की, और उसकी वजह से क्या हो रहा है, you are you are able to reach to the maximum people. उसको हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेटेड Marketing कम्युनिकेशन। सिर्फ एडवर्टाइजिंग किया होता टीवी के ऊपर तो मैं सिर्फ जो लोग टीवी देख रहे हैं उनको ही कैप्चर कर पा रहा हूँ, जो बाहर जा रहे हैं, जो टीवी बहुत कम देखते हैं उनको नहीं कैप्चर कर पा रहा हूँ। तो अगर आप दो तीन चीजों को क्लब करोगे, दो तीन चीजों को इंटीग्रेट करोगे, मिक्स करोगे, that becomes your integrated Marketing communication. बाकी मैंने तुमको ऑलरेडी बोला था प्रमोशन और कम्युनिकेशन क्या है आपका सेम है, सिर्फ यहाँ पे आप इंटीग्रेशन कर रहे हो Marketing कम्युनिकेशन का, अलग-अलग चीजों का। तो आईएमसी के एलिमेंट्स भी सेम ही है जो हम लोग ने अभी यहाँ पे प्रमोशन मिक्स में पढ़े, और आईएमसी के इंपॉर्टेंस भी आपके सेम हो जाएँगे जो आपके, मतलब ये टॉपिक कहीं ना कहीं पे आपके सिमिलर है दोनों के ऊपर। अगर आपके क्वेश्चंस कुछ आएँगे तो आपको पता होना चाहिए answer is the same thing. Then sales management, management मतलब आपको पता है प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइजिंग करना, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। वैसे ही आप लोग यहाँ पे सेल्स का मैनेजमेंट कर रहे हो, सेल्स का प्लानिंग करना, फिर बाद में आपको सेल्स टीम बनाना या सेल्स टीम में जो लोग लगेंगे उनको ट्रेनिंग देना, उनका रिक्रूटमेंट करना, उनको मोटिवेट करना। तो सेल्स के बारे में जो भी आप प्लानिंग से लेके उनके एम्प्लॉयज का सिलेक्शन वगैरह, सेल्स को कंट्रोल करना वगैरह, वो सब चीजें जो होती है उसको हम लोग बोलते हैं सेल्स मैनेजमेंट।
ओके, कि हम लोग क्या कर रहे हो, सेल्स के सारे ऑपरेशंस को मैनेज कर रहे हो, प्लानिंग से लेके वगैरह वो सब चीजें कंट्रोलिंग तक। तो तो आप लोग को यहाँ पे ये थोड़े याद रख के जाना है कि कंपोनेंट्स ऑफ सेल्स मैनेजमेंट क्या क्या है। तो सेल्स प्लानिंग होता है, टीम बनाए जाते हैं, एम्प्लॉयज को सिलेक्शन रिक्रूटमेंट किया जाता है, उनको ट्रेनिंग दिया जाता है सेल्स, सेल्समैन को या सेल्स पर्सन को, उनको सैलरी वगैरह पे करना, उनको मोटिवेशन करना, उनका परफॉर्मेंस चेक करना, उनको कंट्रोलिंग करना, मतलब अगर सपोज उनका टारगेट अचीव नहीं हो रहा है तो, अ, हम लोग को डेविएशंस फाइंड आउट करना है, तो वो सब। तो ये सारी चीजें आप तो थोड़ा याद रख के जाओ। ये क्वेश्चन नहीं करोगे तो चलेगा। फिर बाद में आ जाओ पर्सनल सेलिंग। पर्सनल सेलिंग मतलब क्या, सेल्समैनशिप, जहाँ पे फेस टू फेस आप क्या करते हो, कस्टमर के साथ बात करते हो और कस्टमर को आप क्या करते हो, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन देते हो और कन्विंस करते हो प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए। इसमें ये क्वेश्चन बहुत फेवरेट होता है कि प्रोसेस ऑफ, uh, पर्सनल सेलिंग में क्या क्या आता है। तो प्रोस्पेक्टिंग, आपको क्या करना है, लोगों को ढूंढना है जिनको आप प्रोडक्ट बेच सकते हो, दैट इज प्रोस्पेक्टिंग वगैरह। फिर उसमें से कौन से लोग आपका प्रोडक्ट परचेस कर सकते हैं, एलिजिबल है वो, आपको उसको बोलते हैं क्वालिफाइंग प्रोस्पेक्टिंग। फिर उनको अप्रोच करना, फिर उनको, अ, प्री अप्रोच करना जानने के लिए वगैरह उनके बारे में, देन अप्रोच करना, फिर उनको प्रोडक्ट के बारे में दिखाना, फिर उनके कोई भी ऑब्जेक्शंस होंगे वो सॉल्व करना, और फिर बाद में हम लोग को क्या करना है, क्लोज करना है, उनको बोलना है कि ये प्रोडक्ट आपके लिए है, ये बहुत अच्छा होगा अगर आप परचेस करोगे तो। और फिर बाद में उनको फोन करके पूछना है कि आपको प्रेजेंटेशन कैसा लगा, आप प्रोडक्ट को परचेस करना चाहोगे क्या, या आपने प्रोडक्ट बेच दिया तो उनको पूछोगे कि प्रोडक्ट कैसा था वगैरह। तो जब आप सेलिंग करते हो, पर्सनल सेलिंग करते हो, तो उसमें क्या-क्या स्टेजेस आते हैं। तो पहले आप लोग कस्टमर ढूंढते वगैरह, वो सबसे आपको याद रखना है, ये प्रोस्पेक्टिंग वगैरह शब्द याद रखना। ओके, ये ऐसा पूरा प्रोसेस होता है जब आप सेल्समैन कोई भी प्रोडक्ट कस्टमर को बेचता है तो डायरेक्ट, अ, लास्ट में फिर क्या है, आपका प्रोडक्ट बिकना चाहिए, आप कस्टमर के ऑब्जेक्शंस को वगैरह सॉल्व करते हो, वो सब चीजें। देन एक सेल्समैन के पास क्या-क्या स्किल होनी चाहिए, तो उसको कम्युनिकेशन आना चाहिए, इंटरपर्सनल मतलब ह्यूमन स्किल्स होनी चाहिए, उसको लोगों के साथ बातचीत कैसे करना है वो, मेंटल क्वालिटी, नॉलेज वगैरह होना चाहिए प्रोडक्ट का भी और कंपनी के बारे में भी। काफी बार ऐसा होता है कि प्रोडक्ट के बारे में पता है, कंपनी के बारे में पता नहीं है, या फिर प्रोडक्ट की आधी अधूरी इंफॉर्मेशन है, तो कस्टमर अगर कोई सवाल पूछेगा तो आप जवाब नहीं दे पाओगे अगर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है तो, तो वो होना चाहिए। फिजिकल क्वालिटीज आपकी अच्छी होनी चाहिए, यू शुड लुक बेटर वगैरह वो सब। पेशेंस होने चाहिए, क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि आपको एक भी कस्टमर नहीं हुआ, एक भी प्रोडक्ट नहीं बिका, so you should have patience. Determination होना चाहिए एंड हार्ड वर्किंग होना चाहिए। तो थोड़ा क्वालिटीज याद रखो कि ये सारी क्वालिटीज लगती है, स्किल्स लगती है आपको एक अच्छा सेलिंग करने के लिए या सेल्समैन बनने के लिए। फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब ये हम लोग का फोर्थ पार्ट, जैसे हम लोग ने थर्ड पार्ट में प्रमोशन के बारे में पढ़ा, यहाँ पे आपका क्या हो गया, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन। फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब एक याद रखना कि कस्टमर तक आप प्रोडक्ट को पहुँचा रहे हो, दैट इज फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन। और प्रोडक्ट को पहुँचाने के लिए आप चैनल्स को यूज करते हो, एजेंट, होलसेलर, रिटेलर वगैरह, ऐसे आप चैनल्स यूज करते हैं, that is called as physical distribution. तो physical distribution is nothing but your, uh, making the product available to the customer with the help of the channel, या फिर डायरेक्टली करते हो वैसे। तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आपका कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड रहता है, ये थोड़ा सा ग्लांस करके जाना है, इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस कम है। फिर बाद में कौन से कौन से टाइप के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होते हैं, तो पहला है आपका डायरेक्ट चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, जहां पे जिसको जीरो, अ, च-, ये इंटरमीडियरीज बोलते हैं, या फिर जहां पे कोई भी इंटरमीडियरी नहीं होता है, होलसेलर नहीं, रिटेलर नहीं, कंज्यूमर नहीं, उसको हम लोग बोलते हैं direct channel of distribution. Okay, then manufacturer, agent, wholesaler, retailer, consumer, ये सबसे बड़ा चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, ये याद रखो। ये सबसे छोटा direct channel, zero level channel, ये आपका सबसे बड़ा चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, जहां पे आप मास Marketing करते हो, मास मतलब बड़े एरिया में आप लोग आपके प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो, तब, तभी आप ये चैनल यूज करते हो, जहां पे आप एजेंट के थ्रू क्या करते हो, प्रोडक्ट को होलसेलर तक पहुंचाते हो और फिर वो होलसेलर, रिटेलर, रिटेलर से कंज्यूमर वगैरह। हाँ, then manufacturer, agent, retailer, consumer, ये एक चैनल है। मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर, कंज्यूमर, ये एक चैनल है। हम्म, तो ऐसे अलग-अलग channel of distribute. Canalising agencies मतलब कुछ गुड्स होते हैं वो लोग आप, वो क्या है, आप लोग डायरेक्टली एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हो, कैनलाइजिंग एजेंसी एक्सपोर्ट के केस में आता है, तो उसके लिए आपको कैनलाइजिंग एजेंसी की हेल्प लेनी पड़ती है, जैसे कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ये आपका कैनलाइजिंग एजेंसी है, ओके, जो आपके गुड्स, पेट्रोलियम गुड्स को एक्सपोर्ट करने में हेल्प करता है। Okay, then mineral and metal trading corporation जिसको एमएमटीसी बोलते हैं, वो आपका एक कैनलाइजिंग एजेंसी है जो मेटल्स को वगैरह एक्सपोर्ट करने में हेल्प करता है। तो देर आर सर्टेन गुड्स जो आपको कैनलाइजिंग एजेंसी के थ्रू क्या करना पड़ता है, एक्सपोर्ट करना पड़ता है, तो उसमें आप ये चैनल यूज करता है, तो एक्सपोर्ट के लिए ये चैनल यूज हो सकता है। Then manufacturer, cooperative, dealer to consumer. Now cooperative मतलब जैसे आपको एग्रीकल्चर गुड्स जैसे गेहूं, चावल वगैरह को एक्सपोर्ट करना है, या मिल्क प्रोडक्ट जो होते हैं उसको आपको अगर एक्सपोर्ट करना, अ, एक्सपोर्ट नहीं सेल करना है, I am sorry, तो उसके लिए आपको ये चैनल यूज करना पड़ता है। उसके कोऑपरेटिव्स होते हैं जैसे अमूल है, ये कोऑपरेटिव जहाँ पे अलग-अलग, अ, जो, अ, दूध के डीलर्स वगैरह होते हैं वो लोग क्या करते हैं वहां पे लाके दूध सप्लाई करते हैं और फिर उधर से वो डीलर के पास और फिर कंज्यूमर के पास जाता है। तो अमूल एक कोऑपरेटिव है, ओके। और भी ऐसे बहुत सारे कोऑपरेटिव्स हैं जहाँ पे लोगों के पास से गुड्स ये लोग कलेक्ट करते हैं और उसको एक्सपोर्ट करते, उसको बेचते हैं। हम्म? तो ये आपके अलग-अलग चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, उसमें से जो अलग थे वो मैंने आप लोगों को बताया। ये एक याद रखना, ये लॉन्गेस्ट चैनल होता है, ये एक याद रखना, इसके ऊपर शायद आया तो आपको सवाल आ सकता है। देन अभी कुछ ये मैंने आपको बताया वो ट्रेडिशनल चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, ये पहले से चल के आ रहे हैं, मॉडर्न नहीं है, ये मॉडर्न है, रिसेंट है। इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताता हूँ बिकॉज इसके ऊपर भी क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। हॉरिजॉन्टल Marketing चैनल ना, हॉरिजॉन्टल मतलब क्या, ऐसे जहां पे क्या होता है कि दो बिजनेसमैन एक होते हैं जिससे दोनों को भी बेनिफिट होगा, एक दूसरे के साथ वो लोग क्या करते हैं, हाथ ज्वाइन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज एक बैंक है, उन्होंने क्या किया, एक बिजनेसमैन को स्वैप मशीन दे दिया। स्वैप मशीन मतलब क्या, जिससे पेमेंट को हम लोग स्वैप कर सकते हैं पेमेंट कार्ड से, यस ना। तो वहां पे क्या होगा कि वो बिजनेसमैन को भी फायदा होगा बिकॉज लोग वहां पे शॉपिंग करने के लिए आएंगे, और बैंक को भी फायदा होगा कि वो स्वैप की वजह से बैंक को भी कुछ चार्जेस वगैरह मिल सकते हैं। तो दो बिजनेसमैन एक हो गए, बैंक और बिजनेस, और उसकी वजह से बैंक को भी बेनिफिट हो रहा है और इनको भी। ऐसा ही अगर आप लोग देखोगे कि एक एटीएम वाला और एक, अ, मॉल, ये लोग एक हो गए। तो लोग जो मॉल के अंदर शॉपिंग के लिए जाएँगे वो एटीएम में से पैसा निकालेंगे तो उसे शॉपिंग मॉल वालों को भी बेनिफिट हो रहा है, कर, कर ये बैंक वालों को भी बेनिफिट हो रहा है। यस ना? तो जहाँ पे दो बिजनेस एक हो जाते हैं और जिसकी वजह से दोनों को बेनिफिट हो रहा है, that is, या फिर आप ऐसा एग्जांपल दे सकते हो कि कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और इंश्योरेंस, तो आपका कार का शोरूम है, वहाँ पे इंश्योरेंस वाला भी बैठा हुआ है, तो कार वालों को भी फायदा हो रहा है because उनकी कार बिक रही है, प्लस इंश्योरेंस वालों को भी फायदा हो रहा है। यस ना? फिर आप लोग, अ, विजय सेल्स में गुड्स खरीदने के लिए जाते हो, तो विजय सेल्स में भी कैसा होता है, आपको इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी होती है, तो इंस्टॉलमेंट के लिए आपको लोन की जरूरत पड़ती है, तो लोन वाले वहाँ पे बेटर रहते, बेटर रहते हैं, बजाज फाइनेंस वाले होते हैं, एच डी एफ सी बैंक वाले होते हैं, तो आपको लोन भी वहाँ पे मिल रहा है और वहाँ पे विजय सेल्स भी है जहाँ से आप लोग इलेक्ट्रॉनिक गुड्स को भी परचेज कर सकते हो। तो वो दोनों ने टाई अप किया हुआ है। सो जब दो बिजनेस एक दूसरे के साथ हाथ जोड़ते हैं या टाई अप करते हैं जिसकी वजह से दोनों को भी बेनिफिट होगा, उसको हॉरिजॉन्टल Marketing चैनल बोला जाता है, ओके, या हॉरिजॉन्टल Marketing सिस्टम बोला जाता है। वर्टिकल मतलब कैसे होता है, ऐसे, तो आपका चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, रिटेलर, और फिर वो कंज्यूमर तक गुड्स को पहुंचाते हैं। अभी ट्रेडिशनली कैसा होता है कि मैन्युफैक्चरर खुद के बारे में सोचता है, होलसेलर खुद के बारे में सोचता है, रिटेलर खुद के बारे में सोचता है, मतलब टीम के जैसा आप काम नहीं करते, आप लोग खुद का बेनिफिट सिर्फ देख रहे हो। पर वर्टिकल Marketing चैनल में या वर्टिकल Marketing सिस्टम में क्या होता है, सब लोग मिलजुल के काम करते हैं। मैन्युफैक्चरर होलसेलर को सपोर्ट करेगा, होलसेलर रिटेलर को, रिटेलर वो दोनों को सपोर्ट करेंगे, तो ऐसे एज ए टीम वो लोग काम करते हैं, ओके। तो उसको हम लोग वर्टिकल Marketing चैनल बोलते हैं। और ये टीम के वजह से टीम में काम करते हैं, उसकी वजह से वो क्या होता है, सबको बेनिफिट होता है फिर। यस ना? अगर आप अकेले अकेले काम करोगे तो आपके बीच में झगड़े हो सकते हैं, अगर आप सेल्फिश बनोगे तो शायद तक एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करोगे तो उसकी वजह से आपका सेल्स अफेक्ट हो सकता है। बट यहाँ पे हर एक चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक दूसरे के साथ मिलके काम कर रहे हैं। सो ये दोनों में फर्क क्या हुआ, यहाँ पे दो बिजनेसमैन एक दूसरे के साथ हाथ मिला रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं और बिजनेस कर रहे हैं। यहाँ पे आपका चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन मतलब होलसेलर, रिटेलर और मैन्युफैक्चरर, ये लोग मिलके काम कर रहे हैं। That is vertical Marketing channel, जिससे क्या होगा, सबको बेनिफिट होगा। Third party delivery channel, now third party का मतलब होता है आउटसोर्सिंग करना। जैसे आपको पता है कि बहुत सारे होटल वाले जो है आजकल क्या करते हैं, स्विगी के थ्रू अपने गुड्स को डिलीवर करते हैं कस्टमर के पास। That is third party delivery channel. मतलब होटल वालों को खुद को डिलीवरी करने की जरूरत नहीं है, वो लोग डिलीवरी करने के लिए क्या करते हैं, स्विगी वालों को कॉन्ट्रैक्ट देते हैं और स्विगी वाले क्या करते हैं, उनके प्रोडक्ट को सेल करते हैं, मतलब कस्टमर तक पहुंचाते हैं। वैसे आप लोग अमेज़न से गुड्स खरीदते हो, फ्लिपकार्ट से गुड्स खरीदते हो, तो उनके पास से भी जब गुड्स आपके घर पे आते हैं तो आपको पता होगा वो कुरियर कंपनी से आते हैं, यस ना। तो उन्होंने वो प्रोडक्ट को डिलीवर करने का काम उन्होंने क्या किया है, वो अमेज़न वालों ने कुरियर कंपनी को दे दिया है। सो थर्ड पार्टी डिलीवरी मतलब क्या कि कंपनी सिर्फ प्रोडक्ट को बनाने का काम करते हैं और उसको डिलीवर करने का काम जो होता है वो थर्ड पार्टी को या आउटसाइडर को दिया जाता है। तो जोमेटो बोलो, स्विगी बोलो, या ये जो कुरियर कंपनी वगैरह, ये सब क्या हो गए तुम्हारे थर्ड पार्टी डिलीवरी चैनल हो गए, जिनके थ्रू आप प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुँचा रहे हो। Because हम लोग फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का टॉपिक देख रहे हैं।
Then multi channel multi channel मतलब क्या आप अलग अलग चैनल्स यूज कर रहे हो, आप ऑनलाइन भी बेच रहे हो, ऑफलाइन भी बेच रहे हो, आप रिटेलर के थ्रू भी बेच रहे हो, आप डायरेक्टली भी बेच रहे हो, आप इंटरनेट पे भी बेच रहे हो, शॉप के अंदर भी बेच रहे हो। So you are using multiple channels. क्यों ऐसा कर रहे हो? बिकॉज सी, हर एक कस्टमर को ऑनलाइन शॉपिंग अच्छा नहीं लगता होगा या उनको वो प्रोडक्ट को महसूस करना होता है, तो उनको मार्केट में जाके प्रोडक्ट परचेस करना अच्छा लगता है। तो उनके लिए आप लोग क्या करो, ऑफलाइन प्रोडक्ट अवेलेबल करके दे दो। या कुछ कस्टमर के पास टाइम नहीं होता है उनको मार्केट में जाने के लिए और अच्छा भी नहीं लगता है या उतना टाइम भी नहीं है, एनर्जी भी नहीं है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। सो आजकल मार्केटर्स ऑनलाइन ऑफलाइन सारे मल्टीपल चैनल्स यूज कर रहे हैं। जैसे टाटा नमक आप ले लो, आपको अमेज़न पे भी मिल जाएगा, आपको छोटे से स्टोर में भी मिल जाएगा, आपको मॉल के अंदर भी मिल जाएगा, बिग बाजार में वगैरह। So that is multi channel कि वो लोग का प्रोडक्ट जो है वो लोग क्या कर रहे हैं, अलग अलग चैनल से कस्टमर तक पहुंचा रहे हैं। मल्टी लेवल को हम लोग बोलते हैं नेटवर्क Marketing. मल्टी लेवल में क्या होता है कि एक आप कस्टमर बनाते हो, आपके कस्टमर और कस्टमर बनाते हैं, उनके कस्टमर और कस्टमर बनाते हैं। आपने अपने टपरवेयर का देखा होगा, टपरवेयर में ऐसा होता है कि आप सपोज टपरवेयर के प्रोडक्ट को परचेस करोगे तो वो लोग क्या करते हो, अपने एजेंट आपको बना लेते हैं। फिर आपको क्या करना होता है, और कस्टमर्स बनाने होते हैं जो टपरवेयर के प्रोडक्ट को जिनको आप बेच सकोगे। फिर आपके कस्टमर और कस्टमर बनाएंगे, तो ऐसा पूरा नेटवर्क बन रहा है। तो Marketing का ये भी एक तरीका है। ओके, okay? मतलब यहाँ पे आप लोग डिस्ट्रीब्यूशन करने का ऐसा भी एक चैनल बना सकते हो, that is multi level Marketing. तो ये सब जो था वो आपका थर्ड मॉड्यूल के बारे में था। एक चीज यहाँ पे बताना चाहता हूँ आप लोगों को, अगर ये टॉपिक के ऊपर और ज्यादा डिटेल में जानना है तो इसके वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं, तो आप लोग वहां पे जाके देख सकते हो, वहां पे आपको और क्लैरिटी मिल सकती है ये टॉपिक के बारे में इन डेप्थ। ओके, सो, अ, इतना ही। अगर ये टॉपिक्स आप लोगों के अच्छे से दिमाग में क्लियर होंगे तो आप लोग क्या कर पाओगे, आपके ऑब्जेक्टिव कोई भी आपको अगर आएगा तो आप लोग उसको टैकल कर पाओगे। सो, सारे टॉपिक को आप थोड़ा समझ के आपके एग्जाम के लिए बैठना। और ये जो आपका Marketing का, जो मैंने यहाँ पे TYBCom के बारे में बोला, जहाँ पे भी Marketing है ये सारे टॉपिक्स वहां पे भी आप लोगों को दिखाई देंगे। So Marketing is common everywhere, so सब बच्चों के लिए बेनिफिशियल रह सकता है। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.